अब उन दिनों वहाँ पर रहते हुए मुझे सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम थी हमारे पड़ोसियों से, क्योंकि वो मुझे और lolita को बाप बेटी समझ रहे थे। हमारे बारे में जानने को बहुत एक्साइटेड थे। मुझे तो ये लोग बिल्कुल पसंद नहीं आ रहे थे, बड़े सवाल जवाब पूछ रहे थे lolita से। अब जहाँ मैं जॉब कर रहा था, शायद मैं अकेला ही था वहाँ पर फ्रेंच प्रोफेसर, और मेरी जॉब सिक्योर हो चुकी थी। जिस दोस्त ने मेरी मदद की थी ये जॉब दिलवाने में, वो बेवकूफ़ को ये देखकर लगता नहीं था वो कभी भी समझ पाएगा कि lolita और मेरा क्या रिश्ता है। मैं lolita को मोलेस्ट कर रहा हूँ। उसके साथ मैं हफ्ते में दो या तीन बार चेस खेल ही लेता था। उसे तो कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता था कि lolita और मेरा क्या रिश्ता है। अब वहाँ रहते हुए कुछ दिनों से मुझे लगने लगा था जैसे lolita इन दिनों मेरा कुछ ज़्यादा ही एडवांटेज ले रही। वो जानती थी कि मेरी फाइनेंशियल सिचुएशन ठीक नहीं है, लेकिन फिर भी वो मुझसे सेक्स के बदले में ज़्यादा पॉकेट मनी की डिमांड करती थी। मुझे एक तरह से डर सा लगने लगा, तो मैंने भी अलग-अलग तरीकों से उसे ट्रैक करना शुरू कर दिया। और ऊपर से मुझे दूसरा डर ये लगने लगा था कि आजकल ये लड़की स्कूल में बच्चों के साथ कुछ ज़्यादा ही फ्रैंक हो रही है, घुलने मिलने लगी है। मुझे चिढ़ होती थी जब ये lolita किसी के साथ डेट पर जाने के लिए सोचती भी थी। तो मैंने टीनेजर्स के बिहेवियर के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा जानना, न्यूज़पेपर में कॉलम पढ़ना शुरू कर दिया। और मैं और ज़्यादा चौकन्ना हो गया ये जानकर कि lolita अभी जिस एज में है, टीन एज में, वो अपने आसपास के बॉयज़ की तरफ कुछ ज़्यादा ही इंटरेस्ट ले सकती है। लेकिन साथ ही साथ मुझे ये भी ध्यान रखना था कि कोई मुझे नोटिस ना करे कि मैं lolita को ये सब करते हुए देख रहा हूँ। उसने अपने स्कूल की कुछ लड़कियों को दोस्त बना लिया था। वो लड़कियाँ कभी-कभी हमारे घर पर आती थी। एक तो उनमें से थी ईवा, दूसरी थी मोना। दोनों अच्छी थी। अब आप इसका बिहेवियर तो जानते ही हो दोस्तों, ये किसी भी यंग लड़की को देखता है तो छोड़ता नहीं। अच्छी थी इसके हिसाब से दोनों। लेकिन ये बोलता है कि मुझे लगता था कि lolita ने इस मोना को, मोना को कुछ ना कुछ बोला है कि मैं उसके साथ घर में क्या-क्या करता हूँ। शायद सब कुछ बता दिया, लेकिन मुझे शक था, यकीन नहीं था। तो मैं ज़्यादा से ज़्यादा उस मोना से कोशिश करता था कि इस lolita की स्कूल की ज़्यादा से ज़्यादा डिटेल्स निकलवाऊँ। इन दिनों lolita मुझसे चिड़ी चिड़ी रहने लगी। मैं उसे जहाँ भी मिलता था वो मुझसे कटी कटी रहती थी। शायद वो समझ रही थी कि मुझे उससे बस एक ही चीज़ चाहिए। वो हर वक्त मेरा मजाक बनाती थी। एक दिन तो उसकी स्कूल की हेड मिस्ट्रेस ने मुझे फ़ोन करके पूछा, वो जानना चाहती थी कि lolita का ऐसा बिहेवियर क्यों है, स्कूल में कुछ परेशान परेशान सी रहती है, क्या आप उस पर कुछ ज़्यादा ही रेस्ट्रिक्शंस रखते हो सर? ये चीज़ सही नहीं है। मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगी कि lolita की स्कूल में एक प्ले होने वाला है, प्लीज़ आप अपनी बच्ची को उसमें पार्टिसिपेट करने दें। मैं मान तो गया, लेकिन मुझे डर सा लगने लगा कि इस हेडमिस्ट्रेस ने कुछ नोटिस तो नहीं कर लिया lolita के बिहेवियर में।
इसके बाद मैं lolita से मिलने उसकी क्लास में गया, लेकिन मुझे लगा कि ऐसे रिस्क लेकर मैं कुछ पता करूँगा तो गलत होगा। अब जैसे ही lolita ठीक हुई, बीमारी में थी वो, जैसे ही वो ठीक हुई, मैंने उसे अलाउ कर दिया कि घर में कुछ बॉयज़ के साथ वो छोटी सी पार्टी कर सकती है। लेकिन उस पार्टी के दौरान हर 10-15 मिनट में कोई ना कोई बहाने से मैं चेक करने जाता था कि चल क्या रहा है। इसके बाद उसे एक बाइसिकल लेके दी, एक नया रैकेट लेके दिया, कुछ हिस्ट्री की और पेंटिंग की बुक्स लेकर दी, उसे खुश रखने के लिए। और स्कूल में कोई प्ले होने वाला था, उस प्ले की वो प्रैक्टिस कर रही थी, रिहर्सल कर रही थी। वो उस प्ले में लीड रोल कर रही थी। लेकिन इस बीच मुझे चिंता इस बात की थी कि वो अपने पियानो लेसन स्किप कर रही है। मुझे तो लग रहा था जैसे ये लड़की आजकल कुछ मुझसे छुपा रही है, कुछ छुपाने लगी है। शायद इसको लगता है कि इसकी माँ का मर्डर मैंने ही किया है, बल्कि इसकी माँ तो एक्सीडेंट से मरी थी। मैं उसका पीछा करने लगा, कोशिश की कि उसे पता ना चले। तो क्या देखा कि वो टेलीफोन बूथ पर जाकर किसी से बात कर रही थी फ़ोन पर। अचानक उसका बिहेवियर चेंज सा हो गया और एक दिन आकर मुझे बोलती है कि वो अब इस लाइफ से, स्कूल से, इस जगह से बोर हो गई है। उसे वापस सड़कों पर वही कार में ट्रैवल करते हुए ज़िंदगी बितानी है, एकदम पहले की तरह। अब वो इस घर में नहीं रहना चाहती। तो मैंने भी उसके स्कूल में बोल दिया कि मैं lolita के साथ एक लॉन्ग ट्रिप पर जा रहा हूँ, मुझे हॉलीवुड में एक जॉब ऑफर हुई है। और हम निकल गए दूसरी रोड ट्रिप पर, न जाने कहाँ। मैं खुश था कि तभी मैंने देखा कि एक कार मेरी गाड़ी का पीछा कर रही थी। मैं समझ नहीं सका वो कौन था, वो गाड़ी हमें ओवरटेक करके आगे निकल गई। दोस्तों अब मजा आने वाला है स्टोरी में, क्योंकि कोई ऐसा है जिसे हम्बर्ट क्या कर रहा है सब पता चल चुका है और हम्बर्ट सूंघ सकता था कि कुछ तो पक रहा है, कोई है जो उसे ओवरटेक करने की कोशिश कर रहा है।